Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने one of the most important shortcut revision का वीडियो लेकर आ चुका हूं, जिसका नाम है SCR revision series। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट। और जैसा कि आप जानते हो यार, पूरा का पूरा चैप्टर सिलेबस जो भी है हमारा कंप्लीट हो चुका है, चाहे वो साइंस सब्जेक्ट हो, मैथ सब्जेक्ट हो, एसएसटी सब्जेक्ट हो, पूरा कंप्लीट है। लेकिन यार जैसे मैंने आपसे वादा किया था कि आप लोगों को बीच बीच में मैं क्या करूंगा, जो भी मुझे लगता है इंपॉर्टेंट चैप्टर है उसका मैं शॉर्टकट तरीके से थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक को रिवाइज करवा दूंगा, ताकि आपको वो चीजें फिर से याद आ जाए। अगर आपने पहले के वीडियोस देखे हमारे तो बहुत अच्छी तरीके से याद आएगा, लेकिन जिन्होंने नहीं देखे कोई बात नहीं, वापस से जाके देख लेना, हर चीज अवेलेबल है, प्लेलिस्ट भी अपडेटेड है, जाके चेकआउट करते रहना। तो coordinate geometry is one of the most important chapter और ये चैप्टर आपके फाइनल एग्जाम में पूछा भी जाएगा। तो ये चैप्टर जो होता है ना, इसमें दो टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो मैं कराने वाला हूं। एक टॉपिक ये है क्वाड्रेंट्स के हिसाब से चीजें लिखना। तो क्वाड्रेंट्स का मतलब होता क्या है, इसको पहले समझ लेंगे हम लोग, ठीक है। What is meaning of the quadrants. अब आप इसको थोड़ा समझो। अगर हम कभी भी, कभी भी एक ग्राफ अगर मैं बनाए एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के हिसाब से, ठीक है ना, ये आप जानते हो ये वाला वाई एक्सिस होता है और ये वाला जो होता है वो एक्स एक्सिस होता है, ये आप जानते होंगे। तो हमेशा याद रखना, ये जो क्वाड्रेंट होता है वो पहला क्वाड्रेंट होता है, ये क्वाड्रेंट दूसरा क्वाड्रेंट होता है, फिर इसके नीचे ये थर्ड क्वाड्रेंट होता है और ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट होता है। टोटल ऐसे चार क्वाड्रेंट है, वन टू थ्री एंड फोर। चार क्वाड्रेंट्स में से हर एक का जो एक कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है, क्योंकि हमारा चैप्टर का नाम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है, तो जो कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है दोस्तों वो अलग-अलग होता है। तो हम हमेशा एक चीज याद रख लो, ये जिंदगी भर आपको काम आएगा, ठीक है। जो कि ये यहां पे होता है प्लस प्लस, यानी कि दोनों कोऑर्डिनेट्स क्या रहेंगे, पॉजिटिव रहेंगे। यहां पे होता है माइनस प्लस, यानी कि पहला कोऑर्डिनेट माइनस में रहेगा, दूसरा प्लस में रहेगा। यहां पे आपका होता है दोनों ही माइनस, दोनों कोऑर्डिनेट क्या होंगे, माइनस रहेंगे। और यहां पे आपका होता है प्लस माइनस, यानी पहला कोऑर्डिनेट प्लस और दूसरा जो होता है दोस्तों वो क्या होता है, माइनस होता है। इस प्रकार से चीजें आपको याद रखनी है। कुछ एग्जांपल्स यहां पे एक्सप्लेन करूंगा ना तो और ज्यादा बेहतर तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले एक चीज आप समझ गए कि क्वाड्रेंट में क्या होता है। अगर आपको मैं पूछूंगा इनडायरेक्टली, ये दिख रहा नहीं है, मैंने, मैंने छुपा लिया, <laughs> ये दिख रहा नहीं है। अब आपको मैं पूछूंगा, चलो आप में से कोई भी हो, ठीक है, बताओ पहला क्वाड्रेंट में क्या आएगा, तो आप बोलोगे सर प्लस प्लस आएगा। दूसरा क्वाड्रेंट में क्या आएगा, माइनस प्लस, ठीक है, तीसरा माइनस माइनस, चौथा प्लस माइनस। तो इस प्रकार से वो दिमाग में वो चीजें डाल लो, बस इसको याद कर लो चाहिए तो plus plus minus plus minus minus plus minus, one two three four, ऐसा करके याद रख लेना, ठीक है। अब नॉर्मली क्वेश्चन कैसे आते हैं इसमें ये टाइप में पूछने के लिए, जैसे कि आपको कोई कोऑर्डिनेट दिया जाएगा, ठीक है ना, जैसे कि कोई भी कोऑर्डिनेट दिया जा सकता है। Let suppose आपको दिया है एक point P four comma minus six, ये आपको दिया है और आपको पूछा जाएगा कि फाइंड आउट पी कौन से क्वाड्रेंट में आता है, पी जो है कौन से क्वाड्रेंट में आता है, ऐसा आपको पूछा जाएगा। तो देख के आप बोल सकते हो क्या, बिल्कुल देख के बोल सकते हो कि पहला जो है वो पॉजिटिव नंबर है, दूसरा नेगेटिव नंबर है। हमको कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो फोर है, सिक्स है, दस है, पंद्रह है, पच्चीस है, सिर्फ कोऑर्डिनेट का सिंबल देखो, ये प्लस है, ये माइनस है, ये पॉजिटिव है, नेगेटिव है। तो पॉजिटिव और नेगेटिव किसमें होता है, ये हमारे सेकंड क्वाड्रेंट में होता है। तो हम लोग इसका आंसर क्या लिख सकते हैं कि पॉइंट P जो है लाइज इन सेकेंड क्वाड्रेंट, ऐसा हम लोग लिख सकते हैं, point P lies in the second quadrant. ऐसे ही आपको चीजें जो है वो पूछी जाती है और कुछ नहीं, बहुत ही ज्यादा सिंपल है, इसमें कोई परेशानी आपको नहीं होगा। और जिन्होंने भी हमारे चैप्टर का वीडियो नहीं देखा है पहले वो जाके देख लेना, पूरे तीन से चार पांच लेक्चर्स होंगे इस चैप्टर के, हर चैप्टर्स के हम पांच पांच छह छह लेक्चर्स करा देते हैं, एकदम डीप में एक्सप्लेन करते हैं कंसेप्चुअल नॉलेज के साथ। जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको मुझे बताने की जरूरत नहीं है, बेचारे बहुत पहले से हमारे चैनल को देख रहे हैं और बहुत ही प्यार देते हैं, सबसे पहले उन सबके लिए शुक्रिया दिल से। लेकिन जो नए स्टूडेंट्स हैं जिनको कुछ पता ही नहीं है कि ये कैसे होता है, तो मैं आपको बता दूं कि आपके लिए पूरा सब चीजें पहले से प्रेजेंट है। इसके लिए मुझे बार बार बोलना पड़ता है क्योंकि नए स्टूडेंट्स को बताना जरूरी है। बहुत सारे लोग को पता नहीं होता है, वो लोग प्लेलिस्ट में जाके चेक नहीं करते हैं कि इतने सारी चीजें हमने डाल रखी है। लगभग दो हज़ार से ज्यादा वीडियो है हमारे चैनल पर दोस्तों, ठीक है, जाके, जाके चेकआउट जरूर कर लेना, ठीक है। तो ऐसे कुछ क्वाड्रेंट्स आता है, जैसे कभी कभी क्वेश्चन ऐसा भी पूछ लेगा आपको कि कौन सा ऐसा क्वाड्रेंट है जिसमें बोथ कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होते हैं, तो आपको ऐसा वन सेंटेंस में question fill in the blanks में एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है। तो कौन सा ऐसा है जिसमें दोनों पॉजिटिव होते हैं? पहला क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आप देखोगे तो दोनों में प्लस होते हैं, इस प्रकार से पूछा जाएगा। या फिर कोई नंबर भी दिया जाएगा, जैसे कि आपको अगर दिया है minus seven comma minus six और आपको बोल दिया ये कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, तो देख के आप बता सकते हो ये जो है माइनस माइनस है, इसका मतलब ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चंस ये टॉपिक के ऊपर पूछता है। पूरा प्रैक्टिस सेट जो है इस चैप्टर का, जैसे कि प्रैक्टिस सेट सेवन पॉइंट वन है ना, ये भी मैंने करवाया हुआ है, जाके चेकआउट कर लेना ये चैप्टर के लेक्चर वीडियो में, ठीक है। ये हो गया, आपको समझ में आ गया होगा, तो पूरा अच्छे से रिवाइज करवा दिया मैंने ये टॉपिक को, अच्छे से समझ में आ गया, कुछ है ही नहीं, बहुत सिंपल है, बस आपको क्वाड्रेंट के वैल्यूज और उसके सिंबल्स को याद रखना है और बहुत ज्यादा परेशानी इसमें आपको नहीं होगी। अब आपको एक और क्वेश्चन आता है ग्राफ को ड्रॉ करने वाला। ग्राफ को ड्रॉ करने वाला मतलब जैसे कि ये आपने समझा, अब इसमें एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, लेकिन कभी कुछ आपको एक कोऑर्डिनेट दिया रहेगा तो वो कोऑर्डिनेट के हिसाब से उसमें लाइनिंग्स आप ड्रॉ कर सकते हो। क्या तो ऐसे दो तीन लाइनिंग्स के फंडा है, वो फंडा आपको मैं बता देता हूं कैसे आप लोग करोगे, ठीक है। ध्यान से देख लेना, वीडियो छोटा ही होगा, टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। चलो इसको मैं मिटा देता हूं। ये हो गया हमारा पहला टॉपिक आज के लिए इस चैप्टर का, आप लोग बस ध्यान लगा के देखते रहना, ठीक है। चलो अब आ जाओ यहाँ पे, थोड़ा सा थोड़ा सा अगर ध्यान दोगे, फोकस करोगे तो बहुत अच्छा लगेगा आपको और बहुत अच्छी तरीके से समझ में भी आएगा। चलो इसमें अगर हम फोकस करें, जैसे एक टॉपिक है, आ, समझ लो एक लाइन में ले लेता हूं, line parallel to X axis, line parallel to X axis. तो हमेशा एक चीज याद रखना कि जब भी line parallel to X axis दिया है, इसका मतलब y का कोऑर्डिनेट आएगा, मतलब y is equal to something आएगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं यहां पे एक एक्सिस को ड्रॉ करता हूं, ठीक है, यहां पे एक मैं क्या करता हूं, एक्सिस को ड्रॉ करता हूं। लेट सपोज ये मेरा एक्स एक्सिस होता है, सब जानते हैं, और ये वाला वाई एक्सिस होता है, ठीक है। अब इसमें बोला है कि line parallel to X axis, मतलब ये एक्स एक्सिस दिख रहा है। अब इसके पैरेलल में अगर मैं कोई भी एक लाइन बना लूं, लेट सपोज मैं यहां पे एक पहले कोऑर्डिनेट लिख देता हूं, चलो वन लिख देता हूं, यहाँ पे टू लिख देता हूं, दिख रहा है आपको, मैं छोटा छोटा लिख रहा हूं, उम्मीद करता हूं आपको नजर आ रहा होगा, क्योंकि देखो ये ऑलरेडी मैंने कराया हुआ है, लेकिन आपको मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको उसको याद कर लो, उसको रिवाइज कर लो अच्छी तरीके से। इस साइड माइनस में होता है, minus one, minus two, minus three समझ लो, ऊपर पॉजिटिव होता है वन टू थ्री फोर, नीचे फिर से माइनस होता है, माइनस टू माइनस थ्री, चलो ठीक है, नंबर ही जाने दो, लेकिन जो आपको समझाने जा रहा हूं वो समझो पहले। तो अगर एक्स एक्सिस के पैरेलल में बनाना है, या तो मैं ऊपर बना सकता हूं या तो मैं नीचे बना सकता हूं। समझ लो मैं ऊपर बनाता हूं, तो इस प्रकार से मैं बना रहा हूं पैरेलल, तो ये मैंने पैरेलल बना दिया। तो जब मैंने पैरेलल बनाया तो ये लाइन किसी तो एक पॉइंट से गुजर के जाएगी या फिर बीच में से जाएगी, मतलब कुछ तो एक वैल्यू होगा। तो ये वैल्यू किसका है, ये वैल्यू है y का। इसके लिए हमने लिखा कि y is equal to something रहेगा। मतलब जब भी कोई लाइन x axis से पैरेलल होती है तो वैल्यू किसका होता है, y का होता है। तो समझ लो यहां से वो किसमें से पास होकर जा रहा है, टू में से पास होकर जा रहा है, तो इसका मतलब y मेरा कितना होगा, y will be to होगा। तो अगर, तो अगर इससे क्या पता चला हमें, तो अगर आपको अगर क्वेश्चन में दिया है कि draw a line on the graph whose value is y is equal to two, मतलब आपको y is equal to two का वैल्यू दिया और आपको एक लाइन बनाने बोल दिया जाएगा ग्राफ में, तो कैसे बनाओगे, इस प्रकार बनाओगे। यानी कि जब y का वैल्यू दिया रहेगा तो x axis से पैरेलल बनाना। और जब एक और टॉपिक है इसी में, वो भी बता देता हूं, line parallel to y axis. तो जब y axis को पैरेलल दिया रहेगा तो आपका वैल्यू किसका निकलेगा, x का निकलेगा। जैसे कि समझ लो ये y है तो y के पैरेलल में एक लाइन बना देता हूं, समझ लो यहां पे बना देता हूं मैं, इस प्रकार से मैंने y के लिए पैरेलल बना दिया। तो यहाँ पे वो किसमें से पास हो गया, टू, लेकिन टू किसका है, वो x का, यानी कि x का वैल्यू निकलेगा मेरा यहाँ पे। तो इसका मतलब ये है कि जब आपको y का वैल्यू दिया रहेगा और लाइन बनाना बोलेगा ग्राफ में, तो आप किससे पैरेलल बनाओगे, y का है तो x के पैरेलल बनाओगे, x का वैल्यू दिया है तो y के पैरेलल बनाओगे। इस प्रकार से ये सब चीजें को ध्यान में रख लेना, ठीक है दोस्तों, क्लियर है, याद रहेगा आपको। ये सब बहुत सिंपल और बहुत साधारण सा चीज है दोस्तों, और ये सब चीज मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ भी है, आप जाके चेकआउट कर लेना, इसका पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट भी हमने कराया हुआ है। तो चलो एक हाथ एग्जांपल हम लोग सॉल्व करेंगे, बहुत मजा आएगा, ठीक है ना। एक दो एग्जांपल मैं सॉल्व करके बताता हूं ताकि आपका जो है ना प्रैक्टिस भी हो जाए, रिविजन भी हो जाए, ठीक है। तो समझ लो आपको बोला है draw the graph, draw the graph जिसमें x का वैल्यू माइनस टू है और y का वैल्यू थ्री है, ठीक है। अब इसको मैं मिटा देता हूं, इसको मैं मिटा देता हूं। सबसे पहले नया ग्राफ बनाता हूं आप सभी के लिए, नया ग्राफ बनाते हैं हम लोग, ठीक है ना। इसको मैं मिटा देता हूं। चलो आपको एक क्वेश्चन मैं ना प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं, नहीं तो आप बोलोगे कि सर थोड़ा और प्रैक्टिकली बताओ। तो ऑलरेडी मैंने पढ़ा है, लेकिन फिर भी एक बार और एक एग्जांपल लेके प्रैक्टिकली मैं बता देता हूं। समझ लो मेरे पास ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है, इसको वाई बोलते हैं, इसको हम लोग एक्स बोलते हैं। यहाँ पे नंबरिंग ले लेता हूँ, वन टू थ्री फोर ले लेता हूँ मैं, चलो ठीक है। यहाँ पे ले लेता हूँ minus one, minus two, minus three, minus four, छोटा छोटा ले लो, कोई परेशानी नहीं है, बहुत बड़ा नहीं जाना है, बस समझाने के लिए ले रहा हूँ। यहाँ पे ले लेता हूँ minus one, minus two, minus three, यहाँ पे माइनस फोर, ऐसा ले लिया मैंने, और यहाँ पे वन टू थ्री फोर ले लेता हूँ। चलो लिख दिया मैंने। ये अपने हिसाब से मैंने क्या बना लिया, ग्राफ बना लिया एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस का। समझ में आ गया। हमें बोला है कि आप ग्राफ बनाओ x is equal to minus two का। तो जब मुझे ये x is equal to minus two बनाना है, अगर मुझे एक बात बताओ तो किसके पैरेलल में बनेगा, x का वैल्यू दिया है तो ये y के पैरेलल में बनेगा, लेकिन y के कितने पैरेलल में बनेगा, x का वैल्यू कितना दिया है माइनस टू, तो x का वैल्यू माइनस टू है और y के पैरेलल में बनेगा, तो x के एक्सिस में माइनस टू ये रहा और y के पैरेलल मतलब ये लाइन ऐसा बनेगा सीधा, ठीक है। ये बन गया आपका y के पैरेलल में, और ये लाइन का वैल्यू कितना रहेगा, x is equal to minus two.
समझ में आया कितना सिंपल है इसको ड्रॉ करना। आपको क्या बोला था, खाली x is equal to minus two को ड्रॉ करो, तो आपने ड्रॉ कर लिया कि ये लाइन जो है x is equal to minus two है, क्योंकि हम एक चीज जानते हैं क्योंकि x is equal to minus two दिया है तो वो पैरेलल होगा y एक्सिस के, तो x का वैल्यू माइनस टू ये रहा, लाइन खींच दिया y एक्सिस के पैरेलल, बन गया आपका x is equal to minus two का लाइन। वैसे ही y का वैल्यू थ्री है तो ये कैसे बनेगा, x के पैरेलल में बनेगा। तो y थ्री किधर है, x के पैरेलल में, ये x है तो इसके पैरेलल में y थ्री किधर है, नीचे माइनस थ्री है, ऊपर थ्री है, तो ये लाइन ऐसा बनेगा। बना दिया आपने, ये लाइन क्या रहेगा, y is equal to, y is equal to three बन गया। देखो इस प्रकार से ग्राफ बन गया, एक ये वाला लाइन, ठीक है, और एक ये वाला लाइन, ठीक है, बन गया। कितना सिंपल है, है कि नहीं? तो ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में करेंगे, ग्राफ बनाने के लिए आते हैं। और ये मैंने पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट जो है आपका, जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 7.2, इसमें पूरा पढ़ाया हुआ है, तो प्लीज जाके चेकआउट कर लेना, ठीक है। बहुत ही इजी, बहुत ही मजेदार, पूरा चैप्टर मैंने रिवाइज करा दिया। देखो कितना बेहतरीन और सिंपल तरीके से पढ़ा है। जब हमने इस चैप्टर को रियल में जब पढ़ाया है ना पूरा पूरा पूरा, तो कम से कम मुझे लगता है 4 से 5 वीडियो में पढ़ाया होगा। तो सोचो आज इतने छोटे में मैंने रिवाइज करा लिया, मतलब आप सोचो कि रिवाइज कराना एक टाइम पे ईजी होता है, ठीक है, लेकिन जो कंसेप्ट के साथ पढ़ाना, देखो यार एक एक वीडियो को मैंने 15-15 मिनट दिया होगा और एक एक वीडियो को, एक एक चैप्टर को 5-5 6-6 लेक्चर में पढ़ाया। मतलब सोचो कि मैं कितना डीप में पढ़ाता हूं आपको और कितना पढ़ा चुका हूं। ऑलरेडी 2000 वीडियो जो प्रेजेंट है ना, 2000 में से 1500 वीडियो ऐसे हैं जिसमें सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ इनके वीडियो से 1500 से ज्यादा वीडियो ऐसे होंगे जो इनके वीडियो है लेक्चर बाय लेक्चर वाले, और इतना डीप में घुस घुस के पढ़ा है ना कि अगर आप उसको एक एक वीडियो को देखोगे ना तो कंसेप्चुअल नॉलेज का ना कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। तो ये चीज ध्यान में रख लेना, और यही खासियत है दोस्तों हमारे चैनल JR Tutorials की, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा है हम्म, जरूर से कमेंट करना, ये रिवीजन कैसा लग रहा है आपको और आपकी पढ़ाई कैसे चल रही है मुझे कमेंट करके बताओ, क्योंकि मैं आप लोग से जानना चाहता हूं कि आप किस तरीके से पढ़ाई कर रहे हो। अगर आप 8वीं में हो, अ, 9th के स्टूडेंट हो तो 9th से 10th में जा, जाने वाले हो अभी, तो कैसा प्रिपरेशन कर रहे हो जिसका 9th का पेपर ऑलरेडी खत्म हो चुका है। मतलब मेरे हिसाब से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनका, अ, 9th का पेपर जो होगा वो ऑलरेडी खत्म हो गया होगा, तो बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई कर लेना, ठीक है। और, अ, अ, आपका जो वैकेशंस आएगा ना उसमें भी बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ते रहना, बस इतना ही मैं बोलना चाहूंगा, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आए दोस्तों, अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, बाजू में बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.